हाई आप सभी कस्वागत है हमारे चैनल पर तो आज हम बनाने वाले हैं लोकी की बर्फी वह बहुत आसानी से जैसे कि आप जानते हैं गने शेदर तिया तो सभी सभी अपने घर पर मोस्ली सभी लोग अपने घरों में गणपदी बापा बठालते हैं और रोज कुछ न को करते हैं तो यहां हमने लिए तीन लोकी जिसको हमने शील लिया है अब हम इसको करेंगे कद्दुकस तो हम सारी लोकी को एक-एक करके कद्दुकस कर लेंगे तो यहां लगवक हमारी सारी लोकी अच्छी तरीकी से कद्दुकस हो चुकी है तो हम यहां लेंगे एक कड़ाई उसमें हम डालेंगे एक सो दो चमच की और अपनी लोकी को डालेंगे द्यान उने नमीद मच करेंगे और यहां लोकी का पानी निकाल के डालना है उतव ब्रफी क्ली नश्य्यक्ते वकशन मतशनाना था समृआना वरिये तो अच्छी तरीके से mix करेंगे और आराम से 10-15 मिनिट में चलाएंगे और अगर आपको अच्छा चाहिए तो आप हलका सा अच्छी तरीके से पहले गरम करेंगे अच्छी तरीके से पहले गरम करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा मावा एक तम गरम हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे चीनी दियान रहे हैं चीनी तोड़ी ही डाले हैं क्योंकि हम पहले ही लौकी में डाल चुके हैं तो यहां हमने चीनी डाली है और इसको अच्छी करेंगे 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 इस तरीके से हो चुका है तो अब इसमें हम डालेंगे अपनी लौकी जो हमने आदी पकाई थी अब उसको डालने के बाद इसको हम अच्छी तरीके से मेक्स करेंगे और इसको हम कम सी कम 10-15 मिनिट तक अच्छी तरीके से पकाएंगे क्योंकि इसका पकना बहुत जरूरी है तो यह है हम पका रहें अच्छी तरीके से इसको चला चला के पकाईए और फिर हमें हमने एक प्लेट लेगी उसमें लगायाएगी अब इसमें हम दालेंगे लाइची पाउडर और इस को भीणी से जया है अब उनकेजल दИ्या हम ज़रों यूगी सोरा हो यूगना क्या ऴरकत है यूगी सोरें य। नहीं जो भी पेस्ट हम वर डालेंगे मंतना सारा पेस्ट डाल देंगे जो भी हमने लोकी कप बनाया था विसma को डालने के बाद हम अच्य दरीगे से चालो और फैला लेंगे फैलाने के बाद से कम से कम हम 20 अ-30 मिन तक इसको जमने के लिए रख देंगे तो यह 20-30 मिनट माद हमारी लौकी की बर्फी बन के तयार है अच्छी तरीके से तो अब इसको हम पीसे में कट कर लेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी बर्फी कितनी ही आशानी से कट रही है और बहुत अच्छी तरीके से जम चुकी है बर्फी काट यह कुलब तो एक हेक करके हम अपनी सबनग पॉलपी को सब करेंगे तो हम यहां पर एक हेक करके अपने पीसें ने काल रहें और अपनी सबनग है और अगर आप लूपर ऑक mustपान शाल सकते हैं और मैंने काजु को पीच में से कट कर लिए काजु नहीं बादाम को मैंने हाफ आदा आदा कट कर लिया तो और इसको उपर से लगा रिया तो आप देख सकते हैं हमारी लौकी की बादा कितनी अच्छी लग लिया और ये खाने में भी वह टेस्टी दी तो अगर आप ऐसी और करें